नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि modula tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, modula tablet को कैसे लेना चाहिए और modula tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि modula tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। modula tablet का उपयोग पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन होने पर किया जाता है, यानी पुरुषों के लिंग में इरेक्शन को उत्तेजित करने के लिए modula tablet का उपयोग किया जाता है। modula tablet पुरुषों के लिंग में ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से पुरुषों के लिंग में इरेक्शन होता है। लिंग के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने के कारण लिंग के अंदर स्ट्रॉन्ग इरेक्शन होता है और लंबे समय तक रहता है, जिसकी वजह से पुरुषों की सेक्सुअल परफॉर्मेंस बढ़ जाती है। इसके अलावा पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर भी modula tablet का उपयोग किया जाता है। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने को मेडिकल भाषा में बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया या बीपीएच भी कहते हैं। मॉड्यूला एक ब्रांड नेम है। modula tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टैडालाफिल होता है। modula tablet 10 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में modula tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में modula tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, कमर में दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द होना, चक्कर आना, बदहजमी, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा का लाल होना और आंखों में धुंधलापन हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि modula tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। modula tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। यदि आप modula tablet को रात के समय लेना चाहते हैं तो आपको शाम के समय हल्का भोजन करना चाहिए, क्योंकि ज्यादा फैटी और हैवी भोजन करने से modula tablet का पेट के अंदर अवशोषण धीमा हो सकता है, जिसकी वजह से modula tablet का असर आने में अधिक समय लग सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर मॉड्यूला 10 mg tablet को दिन में एक बार और सेक्सुअल एक्टिविटी करने से एक घंटे पहले लेने की सलाह देते हैं। अगर modula tablet से संतोषजनक परिणाम नहीं मिलता है तो modula tablet की डोज को 20 mg तक बढ़ाया जा सकता है और 5 mg तक घटाया जा सकता है। जो व्यक्ति पहली बार modula tablet को लेने जा रहे हैं, उन व्यक्तियों के लिए शुरुआत में 5 mg modula tablet को लेना रिकमेंडेड होता है। जो व्यक्ति हर रोज modula tablet को लेते हैं, ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर मॉड्यूला 2.5 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट के साइज को ठीक करने के लिए डॉक्टर मॉड्यूला 5 mg tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। modula tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको modula tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। modula tablet को लेने के बाद modula tablet का असर दिखने में 30 मिनट से लेकर 60 मिनट तक का समय लग सकता है और मैक्सिमम 2 घंटे का समय लग सकता है, लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों में modula tablet का असर 30 मिनट से लेकर 60 मिनट के अंदर दिखना शुरू हो जाता है। ज्यादातर व्यक्तियों में modula tablet का असर 2 घंटे से लेकर 3 घंटे तक रहता है और मैक्सिमम असर 5 घंटे तक रह सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि modula tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। modula tablet को दिन में केवल एक ही बार लेना रिकमेंडेड होता है, इसलिए modula tablet को दिन में दूसरी बार नहीं लेना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति के लिंग में 5 घंटे से अधिक समय तक इरेक्शन रहता है या इरेक्शन के दौरान लिंग के अंदर दर्द रहता है तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि अधिक लंबे समय तक लिंग के अंदर इरेक्शन रहने की वजह से पेनाइल टिश्यू डैमेज हो सकते हैं, जिसकी वजह से लिंग में इरेक्शन का परमानेंट लॉस हो सकता है। जिन व्यक्तियों को दिल से संबंधित कोई बीमारी है या जो व्यक्ति दिल से संबंधित बीमारी की कोई दवाई लेते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को modula tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। यदि modula tablet की एक डोज लेने के बाद भी आपके लिंग में इरेक्शन नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में आपको दूसरी डोज नहीं लेनी चाहिए और ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। यदि आप एक बार सेक्स कर लेते हैं और आपका सीमन भी निकल जाता है, ऐसी स्थिति में यदि आप दोबारा सेक्स करने के लिए modula tablet को लेते हैं तो ऐसी स्थिति में modula tablet काम नहीं करेगी और modula tablet को लेने के बाद शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को modula tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे टैडालाफिल आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को modula tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। पुरुषों में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे चिंता व तनाव, डिप्रेशन, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर अधिक होना, कैंसर, नशीली दवाओं का सेवन करना, शराब का अधिक सेवन करना, धूम्रपान और हार्ट से संबंधित बीमारियां होने की वजह से पुरुषों में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो सकता है। इसलिए पुरुषों में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन को ठीक करने के लिए पहले कारण का पता लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इरेक्टाइल डिस्फंक्शन को बेहतर तरीके से ठीक करने के लिए आपको डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और अपनी मर्जी से modula tablet को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका modula tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।